दिल्ली के कोने कोने से आएवे मेरे प्यारे बहनों, भाईयों, माताओं, बुजर्गों, बच्चों, आप सबको मेरा नमस्कार, सबको मेरा प्रणाम कल शाम को मैं टीवी देख रहा था, एक्जिट पोल आ रहे थे, देखे आप लोगों ने, क्या देखा हर्याना और जम्मू कश्मीर से भाजपा की डबल इंजन सरकारे जा रही हैं, दोनों राज्यों से भाजपा की डबल इंजन सरकार जा रही है, अब डबल इंजन फेल हो गया देश के अंदर, एक इंजन तो जून में ही खराब ओ गया था जब इनके 240 सीट आई थी अब दूसरा इंजन एक एक करके अभी हर्याना से दूसरा इंजन जा रहा है फिर जम्मु कश्मीर से जा रहा है फिर जारखंड से भी जाएगा फिर महाराश्ट्र से भी अब सारे डबल इंजन की सरकार जा रही हैं, लोगों को समझ में आ गया, डबल इंजन सरकार मतलब महंगाई, बेरोजगारी और भरष्टाचार, डबल इंजन सरकार मतलब महंगाई, बेरोजगारी और भरष्टाचार, इसलिए पूरे देश से इनकी सरकारे जा रही हैं, अब दिल्ली के चुनाम आने वाले हैं दिल्ली में आके ये कहेंगे डबल इंजन सरकार बना दो डबल इंजन सरकार बना दो इनसे पूछना जब आएं कि भई हर्याने वालों ने बनाई थी तुम्हारी डबल इंजन की सरकार दस साल तक इनकी हर्याना में डबल इंजन की सरकार रही तो ऐसा क्या करा तुमने कि हर्याने में आज कोई इनको अपने गाउं में नहीं गुसने दे रहा पता है आप लोगों को आपकी रिष्टेदारियां होंगी गाउं मैं गया था भी पूरे अर्याने में गुम रहा था मैं चुनाओ प्रचार के लिए मैं गया था भाजपा वालों को गाउं के अंदर नहीं गुसने दे रहे मतलब जैसे मतलब धक्के मार मार के लोग महले में नहीं गुसने दे रहे गलियों में नहीं गुसने दे रहे, गाउं में नहीं गुसने दे रहे तो double engine की सरकार तुमारी अर्याने में बनाई थी ऐसा क्या कर दिया तुम लोगोंने कि अर्याने वाले अब तुमको दुतकार के बगा रहे हैं अपने अपने गाउं से उत्तर परदेश में 7 साल से double engine की सरकार है कुछ तो गड़वड करी होगी तुमने कि आदी सीट रह गई तुमारी लोग सबा के अंदर उत्तर परदेश से क्या गड़वड करी तुमारी double engine मनिपुर में इनकी double engine की सरकार है 7 साल से जल रहा है मनिपूर पिछले दो साल से जल रहा है तो ऐसी डबल इंजन की सरकार चाहिए कि मनिपूर बना देए हर राज्य को तो अगर ये आएं आपके पास और कहें डबल इंजन की सरकार चाहिए तो बोलना बिलकुल नहीं बनानी डबल इंजन की सरकार ठक गया यह देश डबल इंजन की सरकार से डबल इंजन का मतलब है डबल लूट डबल भरष्टाचार मोधी जी के एक दोस्त हैं नाम पता है सब लोगों को एक ही कहते हैं मोधी जी कहीं भी विदेश जाते हैं उनके पीछे पीछे वो जाता है और उनके लिए ठेके एकठे करके लाते हैं देश में जितने काम हैं सारे उनको दे रहे हैं केंदर सरकार में जितने ठेके हैं सारे उसको मिलते हैं कौन है तो डबल इंजन की सरकार इसलिए चाहिए कि केंदर के तो सारे ठेके दे दिये अब रज्जों के ठेके भी देने हैं उनको इसलिए इनको डबल इंजन की डबल लूट की सरकार चाहिए इन लोगों को अभी आएंगे आपके घर में आएंगे चुनाओं में और कहेंगे जो जो केजरी वाल ने किया वो सारा काम हम करेंगे अभी कह रहे हैं यह जा रहे हैं जगे जगे जो जो केजरी वाल ने किया सारा काम हम करेंगे तो उनको कहना फिर तुमारी क्या जरूरत है केजरी वाल है हमारे सारे काम करने के लिए फिर इनकी क्या जुरूरत है चलो इनको एक मौका देते हैं इनसे ये पूछना केजरी वाल ने बिजली फ्री कर दी आज इनकी 22 राज्यों में सरकारे हैं इनसे पूछना एक राज्य बता दो जहां तुमने बिजली फ्री करी हो एक राज्य बता दो गुजरात में, राजस्थान में, मद्यपरदेश में, छतिस गड़ में, उत्तर प्रदेश में, उत्राखंड में कहीं इन्होंने बिजली फ्री करी हो इनकी 22 रज्जों में सरकार हैं हमने दिल्ली के अंदर गरीबों के लिए शिक्षा शांदार कर दी सरकारी स्कूल अच्छे कर दीए यह आएं आपके पास और कहें हम केजिरी वाल के सारे काम करेंगे इनसे पूछना कौन से रज्जे के अंदर तुमने स्कूल ठीक करें गुजरात में 30 साल से इनकी सरकार है एक स्कूल दिखा दो मैं गुजरात गया था परचार करने के लिए पिछली बार दो साल पहले एक स्कूल नहीं मिला जो इन्होंने ठीक करा गरीबों की शिक्षा का सत्या नास कर दिया इन लोगों 22 राज्यों में इनकी सरकार है एक काम बता दें ये एक काम जो इन्होंने इच्छा काम करा हो 22 राज्यों के अंदर मैं आज मोदी जी को कहना चाहता हूँ प्रधान मंत्री जी अगली साल 17 सितंबर को आप 75 साल के हो जाओगे अगली साल 17 सितंबर को आप रिटायर हो जाओगे एक साल और बचा आपका प्रधान मंत्री का मैं चैलेंज करता हूँ प्रधान मंत्री जी इस एक साल के अंदर आप अपने इन बाइस राज्यों के अंदर कोई काम करके दिखादो जो दिल्ली के अंदर काम हुए लोग ये कह रहे हैं दस साल होगा है मुधिजी को राज करते करते दस साल मेरों ने कुछ नहीं करा जब ये रिटायर होऊंगे तो लोग सोचेंगे क्या करके गया कुछ नहीं करके गया आखरी एक साल में करके जाओगे तो लोग कहेंगे चलो दस साल में कुछ नहीं किया ग्यारवे साल में तो कुछ करके गये आज मैं मोदी जी को कहता हूँ चलो कुछ नहीं एक ही काम कर दो फर्वरी में दिल्ली के चुनावें फर्वरी के पहले इन 22 के 22 रज्यों में बिजली मुफ्त कर दो दिल्ली के चुनावें मोदी जी का प्रचार करूँगा मैं इन 22 रज्यों के अंदर आप बिजली मुफ्त करके दिखा दो या लिन को जैसे दिली में हमने भी दिली के लोगों के बिजली मुफ्त करिये आपका पर चार केजरी भाल करेगा दिली के अंदर अज दिली में कानून विवस्था दोस्तों मैं आपसे इमानदारी से पूछना चाहरा हूं चारों तरफ ऐसा महोल हो रहा है, रोज गोलियां चल रही है दिल्ली में बड़े बड़े गैंडस्टरों ने अपने ठिकाने बना लिए दिल्ली के अंदर अखबारों में तो दो चार खबरी छपती हैं गाहो देहात दिल्ली का है जो उधर निकल जाओ इतना क्राइम हो गया इतना अपराद हो गया मैं लेके आया हूँ आज खूब सारे चार अक्टूबर को खड़ा कोलोनी दक्षिन दिल्ली जैदपूर में नीमा उस्पिटल में एक उनानीप पचास साल के डॉक्टर की हत्या कर दी गई गोली मार के 30 सितंबर को उतना अगर में भारतिय जन्ता पार्टी के नेता रमन जीत सिंग की गाड़ी के उपर गोलियां चलाई गई 39 सितंबर को नांगलोई में दिल्ली पुलिस के एक कॉंस्टेबल ने एक शराब माफिया की गाड़ी रोकने की कोशिश की और उस शराब माफिया के उपर गाड़ी चड़ा के उसके हत्या कर दी गई 28 सितंबर को गुलाबी बाग में चार किलो सोना साड़े तीन करोड का लूट के भाग गए 28 सितंबर को नारायन विहार में 20 राउंड गोलियां चलाई एक गाड़ी शोरूम था गाड़ियों का उसके ओपर 20 राउंड गोलियां चलाई 28 सितंबर कोई महिपालपूर में एक होटल के अंदर फाइरिंग हुई 28 सितंबर कोई नांगलोई में दो लोगों ने तीन या चार राउंड एक दुकान के ये कई सारे हैं ये कोई अंत नहीं है मैं खूब सारे लेके आया हूँ ये जो अपराथ दिल्ली के अंदर हो रहा है सारी सीमाएं तोड़ दी जैसे नब्बे के दशक में हम सुना करते थे मंबई में अंडर वर्ल्ड का राज था वोई हाल आज दिल्ली का हो रहा है लोगों का घर से निकलना मश्किल हो गया है और ये तो वो हैं जो ख़बारों में छप रही है ये तो वो हैं जिसमें फैर हो गई मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कितनी ऐसी घटनाएं हैं जो पुलिस के पास जाती नहीं है या पुलिस फैर ही नहीं करती कितनी घटनाएं ऐसी हैं दिल्ली के अंदर आज आम आदमी का सुरक्षित जीना मश्किल हो गया है दिल्ली पुलिस इनके पास है सुरक्षा वेवस्था इनके पास है क्या कर रही है बीजेपी क्या कर रही थी बीजेपी जब ये फाइरिंग हो रही थी क्या कर रही है बीजेपी जब ये सारी घटनाए हो रही है बीजेपी दिल्ली सरकार के काम रोकने की कोशिश कर रही है बस ये करती है उनको एक ही काम दिया था आप लोगों ने कि दिल्ली की सुरक्षा व्यवस्था संभालो वो तो इन से संभलती नहीं जो काम इन लोगों को दिया गया वो काम तो ये करते नहीं लेकिन वो दिल्ली सरकार के काम वो बस मार्शल रोकने की कोशिश करते हैं बसों के अंदर इनको क्या पता बसों में कैसे अत्रह होती है राजनीती में आने के पहले मैं दस साल दिल्ली की जुगियों में रहा था बसों में रोज आया जाया करता था बसों में दस साल तक दिल्ली की बसों में मैंने भी खात चानी है मुझे पता है कि दिल्ली की बसों में क्या विवस्ता होती एक महिला जब दिल्ली की बसों में चड़ती है अगर उसे बैठने को सीट ना मिले तो मैं जानता हूं उसके साथ किस तरह का विवार किया जाता है इदर से कोई छेड़ता है उदर से कोई छेड़ता है इदर से कोई उसको तंग करता है किस तरह से दिल्ली की बसों के अंदर जेब कत्रे काम करते हैं किस तरह से अपराद होते हैं जब हमारी सरकार बनी हमने दिल्ली में बस मार्शल निउक्त किये बस मार्शल जब से निउक्त किये मेरे को चारो तरफ से पता चलने लगा महिलाएं अब अपने आपको सरक्षित महसूस कर रही है अगर किसी बस के अंदर कोई मन चला कोई गलत आदमी किसी महिला को छेड़ता था वो जोर से शोर मचाती थी बस मार्शल उसको तुरन ताके दबोच लेते थे और उसको पुलिस ठाने ले जाते थे कितने ऐसे मौके हैं मेरे को पता है हमारे बस मार्शलों ने कितने अपराद रोके हैं कितने जेव कत्रे पकड़े हैं एक बार तो एक छोटा सा बच्चा चार साल का बच्चा उसको kidnap करके ले जा रहे थे कुछ लोग वो बच्चा बुरी तरह से रो रहा था बस मार्शल को शक हुआ कुछ तो गड़बड़े वो एक stop पे उतरा एक आदमी उस बच्चे को लेके वो बस मार्शल उसके पीछे बेचे उतर गया और उसको रेलवे स्टेशन तक उसका पीछा किया तब पता चला वो बच्चे को kidnap करके ले जा रहा था हमारे बस मार्शल ने उस kidnap को पकड़के और उसको बच्चे को अपने माबाप को लोगाया अरे तुमसे तो नहीं संबल रही दिल्ली की सुरक्षा विवस्था अगर कोई दूसरा अच्छे काम कर रहा है उसको तो मत रोको यार अगर हमने दिल्ली की बसों में सुरक्षत विवस्था ठीक की थी तुमें ये पूरी दिल्ली के अंदर करनी चाहिए थी तुमने बसों के अंदर भी बंद कर दी शरम आने चाहिए तुम लोगों को इन्होंने बस मार्शल एक साल हो गया दिल्ली के अंदर बंद किये हुए तीन चार बार तो मैं दिल्ली के अलजी के पास होके आया मैंने दिल्ली के एलजी के पैर पकड़े मैंने का यह बस मार्शल बंद मत करो एक तरफ इन्होंने दिल्ली में बसों के अंदर महिलाओं को असुरक्षित कर दिया यात्रियों को असुरक्षित कर दिया दूसी तरफ यह बस मार्शल कौन है ये गरीब बच्चे हैं बिचारे पंदरा पंदरा जार रुपे मिलते हैं इनको महिने के अरे पंदरा जार रुपे में आजकल कौन नौकरी करता है गरीब आदमी तो नौकरी करता है कोई इनका बीजेपी के निताओं का बिच्चा तो नौकरी नहीं करता बस मार्शल की गरीब आदमी तो नौकरी करता है वेंजे गलत तो नहीं कह रहा गरीब आदमी तो नौकरी करता है इन दस हजार बस मार्शल की नौकरी छीन ली इन लोगों ने और कितनी नोट अंकी कर रहे हैं कितना जूड बोल रहे हैं कभी कहते हैं कैबिनेट नोट पास नहीं किया कभी कहते हैं फलाना नोट पास नहीं किया कई ये नहीं किया कल हमारी सारी कैबिनेट बैठ गए इनके साथ आतीशी जी सारव बारदुआ जी ए हमारे सारे मंत्री बैट गए बोले बताओ कहां साइन करने हैं बोले कैबिनेट नोट पास करो इन्होंने कैबिनेट नोट बना दिया कल ये सारे दिल्ली के सामने सारे देश के सामने ये नंगे हो गए इसका मतलब इनकी नियत नहीं है इनकी नहीत नहीं है गरीबों के खिलाफ हैं ये लोग ये गरीब विरोधी हैं मेरे को पता चला जब मैं जेल में था इन्होंने 500 डेटा एंट्री ऑपरेटर निकाल दी अस्पतालों से गरीब डेटा है जब आप सरकारी अस्पताल में जाते हो खिड़की पे जाते हो जो आपकी परची बनाता है वो तो गरीब आदमी होता है जो परची बनाता है परची बनाने वाले 500 आदमी निकाल दिये इन लोगों ने बीजेपी वालों ने एक हजार आपके सीवर की सफाई करने वाली लेबर निकाल दी इन लोगों ने जब मैं जेल में था सीवर की सफाई करने वाले एक हजार करम चारी निकाल दिये इनोंने इनोंने अलग-अलग विभागों से फैलोज निकाल दिये इन लोगोंने इनोंने पांच अजार होमगाड की तंखा रोक रखी है पांच महीने से इनोंने वृद्धवस्था पेंशन रोक रखी है पांच महीने से इनोंने विड़ो पेंशन रोक जो पेंशन दारी उनकी आठ महीने से पेंशन रोक रखे रहे शरम कर लो यार अरे भगवान से डरो तुम लोग बगवान है इस दुनिया में है कि नहीं है कौन कुन मानता है भगवान है अरे बहुत बुरा करेगा तुम लोगों का इनकी हाय लगेगी यह गरीब है सारे यह क अरे कुछ अच्छे काम करो यार तुम तुम्हारे पास इतनी बड़ी ताकत है केंदर सरकार में तुम्हारी सरकार है इतना पैसा है कुछ अच्छे काम करते हैं लेकिन अब चिंता मत करना तुम्हारा केजरी वाल आ गया सब की तंखा दिला दूँगा सारे काम करा दूँगा सबकी तंखा दिला दूँगा सबकी नौकरी वापस करवाऊंगा जितने बस मार्शले हैं सारे बस मार्शल को कहना चाहता हूँ आपका बड़ा भाई आ गया लड़ेंगे कल मैंने देखा कैसे सौरव भारदुआज कैसे सौरव भारदुआज विजेंदर गुपता के पैरों के अंदर पड़ा था ये छोटी बात नहीं है बाई साब बहुत बड़ी बात है कोई मंत्री बन जाए उसका ऐसा इंकार हो जाता है मैं अभी इनके एक मंत्री का बियान बताऊंगा हमारे मंत्री दिल्ली के लोगों के लिए इनके पैरों में भी गिर जाते हैं कल सौरव भारदुआज बीजेपी के पैरों में नी गिरा था सौरव भारदुआज कौन है ये कोई एक शक्स नहीं है दिल्ली के दो करोड लोगों दुआरा चुना हुआ मंत्री है आपका मंत्री है कल सौरव भारदुआज बीजेपी के पैरों में नहीं था इस देश का जनतंत्र बीजेपी के पैरों में गिर के कराह रहा था बड़ी शरम आई जिस पार्टी को 62 सीटे दी लोगों ने और जिस पार्टी को 8 सीटे दी वो 62 सीटे वाली सरकार बीजेपी के पैरों में गिर के उनसे बीक मांग रही है हमारे बस मार्शल्स को बचा लो मैं जब जेल गया इन्होंने आपकी सड़कें खराब कर दी सड़कों की रिपेर बंद करा दी जगे जगे सीवर की मेंटेनेंस बंद करा दी इन्होंने हम दवाईयां फ्री देते हैं अस्पतालों में महला क्लिनिक में फ्री दवाई फ्री टेस्ट का इंतजाम किया है आठ साल से सही चल रहा था सबको फ्री दवाईयां मिल रही थी सबको नौ साल से फ्री दवाईयां मैं जेल गया इन्होंने आपकी दवाईयां बंद करा दी इनोंने आपके टेस्ट बंद करा दिये मेरे को बड़ी तकलीफ हुई अरे इस प्रिठवी के उपर भगवान ने भेजा है कुछ पुन्य कमाने के लिए सत्ता के लिए इतना हेंकार मत करो सत्ता के हेंकार में इतने मत चूरो जाओ कि इतने बुरे पाप करने लगो अगर दवाईयों की वज़े से किसी की मौत हो जाएगी अस्पतालों के अंदर दवाईयों की वज़े से अगर लोग बिमार रहेंगे तो इससे तो अपना ही नुकसान होगा दिल्ली के लोग का ही नुकसान होगा जनता का ही नुकसान होगा पर ये सारी old age pension ये सारे मैं दुबारा ठीक कराऊंगा मैंने बात की आतिशी जी से सडकों की repair चालू हो गई ये आप लोगों ने देखा होगा पूरे दिल्ली के अंदर हमारे मंत्री सारे विधायक सडकों के उपर उतरे हुए है सब की repair चालू करा दी सारी सडकों की repair शुरू हो गई है सीवर की सफाई भी अब जल्दी शुरू कराएंगे दवाईयां और test जो इन्होंने बंद कराएंगे वो भी दुबारा चालू कराएंगे ओल्डेज पेंशन मुझे पता चला है कि चालू हो गई है आज दिल्ली में जनतंतर नी है पहले हमारे देश में ब्रिटिश राज था आज हमारे देश में एलजी राज है जब मैं जेल में था मैंने भगत सिंग, सुभाश चंद्र बो, सश्वा कुला खान इनकी जिंद्गी इनके बारे में खूप पड़ा अपने भारतिय स्वाधिंता अंदोलन के बारे में खूप पड़ा मैं सोच रहा था भगत सिंग ने इसलिए फांसी खाई थी क्या कि अंग्रेज जाएंगे और एक एलजी आके दिल्ली के उपर राज करने लगा अगर दिल्ली की जनता चाहती है कि दिल्ली में बस मार्शल होने चाहिए तो क्या अलजी को बस मार्शल हटाने की पावर होनी चाहिए अगर दिल्ली की जनता चाहती है कि हस्पतालों में फ्री दवाईयां मिलनी चाहिए तो क्या LG के पास दवाईयां बंद करने की पावर होनी चाहिए अगर दिल्ली की जनता चाहती है कि हमें फ्री टेस्ट मिलने चाहिए इलाज फ्री होना चाहिए तो क्या LG को इलाज बंद करने की पावर होनी चाहिए अगर दिल्ली की जनता चाहती है कि हमें फ्री बिजली मिननी चाहिए, तो क्या LG को फ्री बिजली मिननी बंद करने का अधिकार होना चाहिए? कौन होता है LG दिल्ली के लोगों के खिलाफ निर्ने लेने वाला? हमें दिल्ली के अंदर बिए जनतंत्र लेकर आना है. जो पूरे देश के अंदर दूसरे लोगों का अधिकार है पूरे देश में आप पंजाब चले जाओ, राज़स्थान चले जाओ, मद्यप्रदेश चले जाओ, 36 गड़ चले जाओ वो लोग वोट डालते हैं जिस सरकार को चुनते हैं उस सरकार की पूरी पावर होती है कोई नहीं जानता था तो पता नहीं मैंने कुछ पुन्य करे थे कि आप लोगों ने इतना मेरे को मान सम्मान इतनी बड़ी जिम्मेदारी दे दी मैं दिली की जुगी बस्तियों में काम किया करता था जुगी बस्तियों से उठा के आप लोगों ने अपने दिल में बसा लिया मेरे को मैंने पता नहीं क्या पुन्य किये थे मैंने आज मैं आपके सामने कसम खा के जा रहा हूं अपनी जिन्दगी के अंदर आपको मैं पूरे आपके अधिकार दिला के रहूंगा दिल्ली को पूर्ण राज्य बना के रहेंगे दिल्ली को LG से मुक्ती दिला के रहेंगे दिलानी है कि नी दिलानी दिल्ली को LG के राज से मुक्ती दिला के रहेंगे जनता का राज शासन करके रहेंगे जनता का शासन कायम करके रहेंगे मैं आपके परिवार कोई नहीं मैं आपसे मिलूँगा मिलके जाओंगा आप बैठ जाओ सामने बैठ जाओ आप से मिलके जाओंगा चिंदा ना करो कोई मिलना चाहरा है मैं सबसे मिलता हूं भाई साब मैं किसी से मना नहीं करता दोस्ता मैं आप मैंने अपने दो करोड़ लोगों को परिवार माना हैं आप सब मेरा परिवार हो मैंने आपके बिजली फ्री कर दिया, बताओ क्या कसूर करा, मैंने आपका पानी फ्री कर दिया, बताओ क्या कसूर करा, दिल्ली की सारी महिलाएं मेरे को अपना भाई मानती हैं, मैंने अपनी बेहनों के लिए बस का किराया मुफ्त कर दिया, बताओ क्या गलत करा, दिल्ली के जितने बच्चे हैं उनको मैं अपना बच्चा मानता हूँ उनके लिए मैंने अच्छ स्कूलों का इंतिजाम कर दिया बताओ क्या गलत करा मोधी जी कह रहे है फ्री की रेवडी दे रहा है मुफ्त की रेवडी दे रहा है केजरिवाल, मुफ्त की रेवडी दे रहा है मैं मोधी जी को कहना चाहता हूँ अगर गरीबों के बच्चों को अच्छी शिक्षा देना मुफ्त की रेवडी है तो हाँ केजरिवाल मुफ्त की रेवडी दे रहा है अगर दिल्ली के लोगों को अच्छा इलाज देना मुफ्त की रेवडी है हाँ केजरिवाल मुफ्त की रेवडी दे रहा है अगर दिल्ली के लोगों को महंगाई से छुटकारा दिलाना भिजली की फ्री करना मुफ्त की रेवडी है हाँ केजरिवाल मुफ्त की रेवडी दे रहा है आज मैं मुफ्त की रेवडिया लेके आया हूँ ये एक packet है इसमें छे रेवडिय है आप जब यहां से जाओगे तो बाहर गेट पे आपको एक एक packet मिलेगा छे छे रेवडिय का केजरीवाल ने छे मुफ्त की रेवडिय दी है दिली के हर नागरिक को ये छे इसमें छे मुफ्त की रेवडिय है कौन कौन सी है पहली रेवडिय मुफ्त बिजली दूसरी रेवडिय मुफ्त पानी तीसरी रेवडिय बुजुर्गों के लिए मुफ्त तीर्थ यात्रा चोथी रेवडिय महिलाओं के लिए मुफ्त बस यात्रा पाँचवी रेवडी सब के लिए फ्री और शांदार शिक्षा छटी रेवडी सब के लिए मुफ्त और अच्छा इलाज ये छे रेवडी दे रहा हूँ साथवी रेवडी आने वाली है हर महिला को हजार हजार रुपे उनके बैंक अकाउंट में मैं प्रधान मंत्री जी को कहना चाहता हूँ ये छे रेवडी हैं और साथवी रेवडी आने वाली है आपको ये पैकेट मिलेगा ये रेवडी जो है इसमें चीनी से बनती है रेवडी ये चीनी तो जनता की है इसमें जो तिल है वो तिल भी जनता का है इसमें जो घी लगा वो घी भी जनता का है इसमें जो इलाईची डली इलाईची भी जनता की है मैं तो हलवाई हूँ मैंने ये सारा मिला के जनता की रेवडी बना के आपको दे दी ये रेवडी मेरी थोड़ी है तिल भी आपका इसमें चीनी भी आपकी इसमें तेल भी आपका घी भी आपका इसमें इलाइची भी आपकी ये रेवडी जनता का ये तो भगवान का परसाद है आज आप ये लेके जाओगे जब ये packet आपको यहाँ पे मिलेंगे जब घर लेंगे मिलगा है सबको ये packet आप घर में ले जाके आपके घर में पूजा घर होगा हो है की नहीं है इसको जेब में डालने ना भी खाना नहीं घर में जाके पूजा घर में रखके पूजा करके इसकी भगवान के सामने ये परसाद है ये परसाद है इस परसाद को पूजा घर में रखके इसका परसाद चड़ा के फिर सब को बांट देना घर के अंदर एक एक सब को बांट देना मैं मोदी जी को कहना चाहता हूँ जनता से तिली कठा करके घी कठा करके चीनी कठी करके गुड़ी कठा करके मैंने रेवडी बना के जनता में बाट दी परसाद बाट दिया मोदी जी आपने तो सारी की सारी मिठाई की दुकान उठा के अपने दोस्त को दे दी आपने तो पूरी की पुराई मिठाई की दुकान उठा के अपने दोस्त को दे दी ये गलत है मेरा कसूरी है दिल्ली की एक भी रेवडी मैंने मोदी जी के दोस्त को नीले ने दी इनोंने दोस्तों, पूरी प्लानिng करकी है, यह बाद जाके सब को बताना, इनोंने पूरी प्लानिंग करकी है, अगर गलती से आपने दिल्ली में बीजे पी को वोट दे दिया, तो ये DTC अपने दोस्त को दे देंगे बिजली कमपनिया अपने दोस्त को दे देंगे दिल्ली जल बोर्ड अपने दोस्त को दे देंगे दिल्ली के जितने सरकारी स्कूल हैं ये अपने दोस्त को दे देंगे और दिल्ली के जितने सरकारी अस्पताल है अपने दोस्त को दे देंगे फिर आप देख लेना आपका बसो का किराया कितना होगा फिर आप देख लेना आपकी बिजली कितनी में सबसे पहले ये फ्री बिजली बंद करेंगे आज मैं जब गुजरात में जाता हूँ गुजरात के लोग पूछते हैं BJP वालों से जब केजली वाल ने पंजाब में और दिल्ली में बिजली फ्री कर दी तुमने क्यों नहीं करी तो ये गुजरात में बिजली फ्री नहीं करते अब ये दिल्ली और पंजाब में बिजली फ्री बंद करना चाहते हैं ताकि गुजरात के लोग आवाज न उठाएं ताकि यूपी के लोग आवाज न उठाएं तो अगर आपने गलती से इनको वोट दे दिया आपकी फ्री बिजली है छे की छे रेवडी आपकी खतम हो चोर है बच्चों के लिए अच्छी शिक्षा देने वाला चोर है कि बच्चों की शिक्षा महंगी करने वाला चोर है फ्री इलाज देने वाला चोर है कि सरकारी अस्पिताल बंद करने वाला चोर है मैं आप से पूछना चाहता हूं पानी फ्री देने वाला चोर है कि पानी चोरी नहीं की इसलिए आज छाती चोरी करके मैं जनता के बीच में जा रहा हूं और कह रहा हूं कि अगर मैं इमानदार हूं तो वोट देना वरना वोट मत देना इसलिए मेरे अंदर हिम्मत है यह कहने की क्योंकि मैंने चोरी नहीं की आज इतनी आपे याई मैं जंता की अदालत में आया हूँ मैं आपसे पूछना चाहता हूँ जिन जिन लोगों को लगता है केजरी वाल इमानदार है हाथ खड़े कर दो जिन जिन लोगों को लगता है मोदी जी ने केजरी वाल के खिलाफ गंदा शडियंत रर रह चाथ खड़े कर दो मैंने केवल जन्ता के लिए काम किया है मैंने अपने लिए कभी काम नहीं किया मैंने अपने परिवार के लिए काम नहीं किया आप देखोगे, सारी पाľटियों के अंदर जब टिकेट देने की बात आती है MLA का टिकट, MP का टिकट तो इनको अपने बच्चे याद आते हैं आते हैं कि नहीं आते इसका बेटा, इसका भाई, इसका बाप इसकी पतनी, इसका फलाना मैंने अपने किसी रिष्टेदार को आज तक टिकेट नहीं दी मैंने कभी अपने बेटे को टिकेट नहीं दी मैंने आपके बच्चों को टिकेट दी आपके बच्चों के लिए स्कूल बनवाए मैंने हमेशा आपके बच्चों का ख्याल रखा है अभी जब दिल्ली का नया मुख्यमंतरी बनाने की बात आई इन्हों ने बीजेपी वाले ने खूब उचाला केजरी वाल अपनी बीवी को बनाएगा मुख्यमंतरी अपनी बीवी को बनाएगा मेरी बीवी मुख्यमंतरी बनने के लिए बेताब नहीं है हमने अपनी कारेकर्टा को मुख्यमंतरी बनाया दिली का जब मैं जेल के अंदर था दोस्तो इन्होंने तरह तरह से मुझे यातनाई देने की कोशिश की इन्होंने मेरा इंसुलिन रोक दिया, मेरी दवाईयां रोक दी पिछले दस साल से मेरे को रोज चार बार इंसुलिन के इंजेक्शन लगते हैं पेट में चार बार रोज सुबह, तीन बार खाने के पहले और एक बार सोते टाइम, चार बार इंजेक्शन रोज लगते हैं इन्सुलिन के इन्होंने पंदरा दिन तक मेरा इंसुलिन बंद कर दिया मैं अमिद्शा जी से पूछना चाहता हूँ, अमिद्शा जी को भी शुगर की बिमारी है, अमिद्शा जी को भी इंसुलिन के इंजेक्शन लगते हैं, मैं उनसे पूछना चाहता हूँ, अमिद्शा जी मेरे को ये बता दो, अगर पंदरा दिन आपके इंसुलिन के इंज यंजक् Natasha लगते हैं आमिटичा जी आपने मेरे इंसुलstellung के इंजेक्शन बंद कर दिये की हा जेल के अंधर पंदरा दिन आपके अगर 15 दिन इंजेक्शन बंद कर दिये जाएं आपका क्या हाल होगा मेरी किडिनी खराब हो सकती थी किडिनी खराब होके मेरी मौत हो सकती थी अमिच्छा जी क्या यही आपका मकसद था क्या आप यही चाहते थे अमिच्छा जी 2010 में चार महीने के लिए अमिच्छा जी को जेल होई थी गुजरात की जेल में रहे थे वह चार महीने के लिए मैं उनसे पूछना चाहता हूँ क्या आपके भी इंसुलिन के इंजेक्शन बंद कर दिये गए थे जब आप जेल में थे तो आपने मेरे साथ ऐसा क्यूं किया आपकी क्या मनशा थी ये देश जानना चाता है जानना चाते हो कि नहीं जानना चाते ये देश जानना चाता है आपने केजरी वाल का इंसुलिन बंद क्यूं किया जेल के अंदर मैं आज अपने पार्टी के कारे करता हूँ से एक ही चीज कहना चाहता हूँ मैंने कई बार बोला है हम राजनीती में आए हैं राजनीती में आने के बाद जब आप सत्ता में उते हो आपके अंदर एहंकार आ जाता है एहंकार मत करना कभी भी इन दूसरी पार्टियों से सीखो जब जब इनोंने हंकार किया इनका क्या हाल हुआ इनका क्या हाल हुआ इनके नेताओं का क्या हाल हुआ और कभी आज ये जिस तरह से बीजेपी वाले गुंडागर्दी पर उतरे हुआ है इनसे गुंडागर्दी मत सीखना मैं इनके एक बहुत बड़े नेता है उन्होंने एक दो दिन पहले ट्वीट किया है मैं वो ट्वीट पढ़के सुनाना चाहता हूं उन्होंने ट्वीट किया है तुम हरामी के पिलों को जहर उगलने की इतनी जल्दी है कि ठीक से पूरा न्यूज भी नहीं पढ़ते हराम जा दे उसी न्यूज में लिखा है कि तुम्हारे बाप के जमाने से चली आ रही पुरानी ये इनके सीनियर नेता की भाशा है ये इनके सीनियर नेता ने ट्वीट किया है तुम हरामी के पिलों को जहर उगलने की इतनी जल्दी है हराम जा दे क्या हम ऐसा भारत वर्ष चाते हैं मैं आम आजमी पार्टी से हूँ कोई बीजेपी से है कोई कॉंगरिस से है कोई समाजवादी पार्टी से है कोई इस पार्टी से कोई हैं तो इसी देश के यार ये गाली गलोच क्यों कर रहे हो ये हमारी सब्भेता नहीं है ये भारत की सब्भेता नहीं है मैं आज आम आध्मी पार्टी वालों से कहना चाहता हूँ कभी गाली गलोज मत करना हम हार जाएंगे हमें हार ना पसंद है हमें हार ना मंजूर है हमें नीचे यह सत्ता लेकिन कभी इस किसम की गुन्डा-गर्दियों गाली गलोज किसी के साथ मत करना दूसरी बात कभी बे इमानी से चुनाव मत लड़ना कभी हमने इस देश के अंदर पहली बार ये साबित कर दिया है कि इमानदारी से चुनाव लड़े जा सकते हैं और इमानदारी से चुनाव जीते जा सकते हैं आज यह आरोप लगा रहे हैं कि हमने बेइमानी का पैसा इकठा करके गोवा का चुनाव लड़ा आज मैं पूरे जिम्मेदारी के साथ कह रहा हूं कि एक भी बेइमानी का पैसा गोवा के अंदर इस्तेमाल नहीं किया गया अगर हमने बेहिमानी के पैसे से गोवा का चुनाव लड़ा होता बाई सब आज मैं खड़ा नहीं होता मैं जिन्दिकी भर जेल के अंदर सड़ रहा होता आज मैं चोड़ी छाती करके इसमा से फिर से मांग करना चाहता हूं अगर बीजेपी में हिम्मत है तो नवंबर के मही और जारखंड के साथ दिल्ली का भी चुनाव करके दिखाए और नहीं तो मान ले कि हार गए वो